Hello everyone, welcome back to another video तो दोस्तो शिक्स सेमेश्टर एक्स वरांच वालो का फ़िस्ट एक्जामिनिशन चार तारीक को हो गया है माइक्रो प्रोसेसर एंड माइक्रो कंटूलर का उसके बाद दोस्तो कुछ कमेंट आ रही थी कि पेपर बहुत ही यादा अच्छा गया है जो आपने आईएमपी बाला आये थे उसी में से आया है साथकसाथ दोस्तो कुछ इस्टूएंट जो की कुछ नहीं पड़े हुए थे उन्होंने मौडल पेपर की डिमाइड की थी तो मौडल पेपर उनके लिए सेर किया गया था तो दोस्तो मौडल पेपर में से भी अच्छे खासे कोश्चन आये थे अब दोस्तो उनका अगला एक्जैमिनिशन दस तारिक को रखा गया है तो दोस्तो उसके लिए वह रेगूरल पेपर की डिमाइड कर रहे हैं और आई- दोस्तो आपकी डिमाइड के अनुशार मौडल पेपर रेड़ी है जो भी इस्टूनेट मौडल पेपर की डिमाइड कर रहा था वहाई आपके लिए मौडल पेपर सेर हो जाएगा बहुत ही यल्द बागी दोस्तों ओवर्वीव देने के पहले आपको बता दें कि जिस भी इस्टूनेट ने कुछ भी नहीं पढ़ा है और डर लग रहा है कि बैक ना आ जाई यह वो तो भाई मौडल पेपर तयार करके चले जाएए अच्छा खासा कॉश्चन फच जाता है या फिर बोल सकते हैं बैक नहीं लग सकती है अगर नुमेरिकल कॉश्चन नहीं आया है और बाकी अगर आपने सब कुछ पढ़ लिया है जिनको आप टॉपर इस्टूइंट बोलते हैं तो फिर भाई आप एक काम करिए मौडल पेपर के जितने भी टॉपिक दिये गया है उन्हों को अच्छे से कर लिजिए हो सकता है आपने वह कॉश्चन नहीं किये हो जो 29 रुपीज है आपको प्रोसेस पता ही होगा डिस्क्रोशन बॉक्स में क्यू आर कोड का लिंक मिल जाएगा इसकन करके आपको उसका रिसिप्ट इस वाली जीमेल आईडी पर सेयर करना है आपको 15 से 20 में मौडल पेपर का लिंक सेयर हो जाएगा आप इसीली डावलूट कर सकते हैं तो दोस्तों यह वात थी मौडल पेपर की अब अगर बात करें इंपोटेंट कॉश्चन की जो की यूनिट वाइस हैं तो आपको सामने पीडिएफ दिख रहा होगा फस्ट यूनिट से लेकर फिफ्ट यूनिट के ओल इंपोटेंट टॉपक इंकलूड हैं जो की 2015 से लेकर 2022 तक के प्रिवेज यूर कॉश्चन पेपर को एनलेसिस करके आईमपी कॉश्चन निकाले गए हैं तो दोस्तों आपको सामने पीडिएफ दिख रहा होगा हो सकते तो आप इसका स्क्रीन सट ले लिजिए नहीं तो अगर आपको पीडिएफ का लिंग की चाहिए त टेक क्यार लभी ओल